लें जनाब, इस लेक्चर के अंदर हम जो चीज़ देखने वाले हैं वो system of equations को किस तरीके से रिजॉल्व किया जाता है। System of equations जैसे मैंने कल बताया था, दुनिया के अंदर जितने भी फील्ड्स इस वक्त एआई की बेस पे चल रहे हैं, या कंप्यूटर साइंस है, या आपके पास फिज़िक्स है, या आपके पास केमिस्ट्री है, जिसके अंदर आप काफ़ी किस्म के टूल्स को यूटिलाइज़ कर रहे हैं और किसी एक डेटा की बेस पे आप प्रेडिक्शन कर रहे हैं, वो system of equations की बेस पे चल रहे हैं, जो मैंने आपको पिछले लेक्चर के अंदर बड़ी डिटेल में ये बात समझाई थी। फाइनेंस के अंदर आप चले जाएं, ई कॉमर्स के अंदर चले जाएं, एक इक्वेशंस बिल्ड, एक इक्वेशन बिल्ड होती है हर एक प्रोडक्ट की, या आप कह लें कि हर एक पेज की, या गूगल के ऊपर आप चले जाएं, जब भी आप कोई पेज चीज़ लिखते हैं या सर्च करते हैं, आपको जो पहले पाँच पेज या दस पेज नज़र आते हैं जिसके अंदर एस ई ओ यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की बेस पे वो पाँच पेज ऊपर रैंक कर रहे होते हैं, उसकी बेस पे पीछे जो उसके बैक एंड पे थ्योरी चल रही होती है वो system of equations की बेस पे आगे चल रहा होता है। फॉर एग्जांपल, अगर आपको डेटा पता हो कि हमने किस तरीके से अपने पेजेस रैंक करवाने हैं, so you can actually use that data inside your blogs और वेबसाइट, तो आपके वो पेज रैंक कर जाएंगे। इसी तरह दुनिया के अंदर जितने भी और भी फिनोमिना हैं जिसके अंदर लीनियर सिस्टम लागू होता है, वहाँ पे system of equations बड़ी ज़बरदस्त तरीके से हमारी हेल्प आउट करते हैं। अब मैं आपके सामने जो नोटपैड अपना शेयर करता हूँ और नोटपैड के अंदर देखते हैं कि हमारे पास कौन-कौन सी ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो system of equation के अंदर हम अंडरस्टैंड करते हैं। अगर यहाँ पे सबसे पहले देखा जाए तो जो मैंने कल भी आपको बात बताई थी कि system of equation होता क्या है। System of equation असल में कलेक्शन होती है टू और मोर इक्वेशंस की, ठीक है। इसमें हमेशा दो से ज़्यादा इक्वेशंस होंगी। पहली बात ये जो हमें माइंड में रखनी है, जब भी हमने system of equation की बात करनी है हमारे पास दो या दो से ज़्यादा इक्वेशंस होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है, टू और more, and then these should involve same set of variables. जो दूसरी शर्त थी हमारे पास, एक्स और वाई अगर एक इक्वेशन में है, दूसरे में हमारे पास एक्स और वाई होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास system of equation होता है। Linear algebra के अंदर system of equation are typically using the linear equation, वो वाली इक्वेशन जिनको जब आप ड्रॉ करते हैं तो आपके पास एक लाइन आती है, यानी कि अगर आप टू डी प्लेन के अंदर ड्रॉ करते हैं तो आपके पास एक स्ट्रेट लाइन आए, वो लाइन इस तरीके से भी हो सकती है, इस तरीके से भी हो सकती है, इस तरीके से भी, इस तरीके से भी, इस तरीके से भी, इस तरीके से भी, यानी कि आपका जितना भी टू डायमेंशनल प्लेन है रियल नंबर्स का, या आर स्क्वायर जिसको हम बोलते हैं और पीछे उसके बार लगा के, वो वाले प्लेन के अंदर जितनी भी आपकी वैल्यूज़ आती हैं वो लीनियर इक्वेशंस होती हैं और वो लीनियर इक्वेशन से मिलकर बनती है। यानी कि each equation represents a straight line when when we draw into two dimension plane. फिर हमने कल बात की थी थ्री डायमेंशन प्लेन की एंड हाइपर प्लेन्स किस तरीके से इस चीज़ को जो है हमारे पास लेके आते हैं। मैं थोड़ी सी रिवीजन आपको करवा देता हूँ कि कल हमने देखा था बेसिक कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं। इसमें वेरिएबल होता है, फॉर एग्जांपल ये जो एक्स है ये एक वेरिएबल है, ठीक है, this is called variable, जिसकी वैल्यू अननोन है और वो चेंज होती रहती है। फिर हमारे पास दूसरी चीज़ आती है इक्वेशन। इक्वेशन क्या होता है, ये जो पूरी चीज़ हमने लिखी है इस पूरी की पूरी चीज़ को इक्वेशन कहते हैं, जो एक्सप्रेशंस वगैरह से मिलते बनती है। और कॉफिशेंट होता है ये जो दो एक्स के पीछे जिस चीज़ से कोई चीज़ मल्टीप्लाई कर रही है उसको कॉफिशेंट कहते हैं। और कांस्टेंट क्या होता है, ये जो अकेला नंबर स्टैंड अलोन नंबर होता है, ठीक है। तो हमारे पास कॉफिशेंट वेरिएबल और हमारे पास सिक्स जो है ये स्टैंड अलोन नंबर जिसको हम कांस्टेंट कहते हैं। इस तरीके से हमारे पास ये इक्वेशन बनती है। मैंने कल भी आपको बताया था कि कभी भी अपनी लाइफ के अंदर कांस्टेंट ना रहें, अपने अंदर वेरिएबिलिटी रखें, ठीक है। वेरिएबिलिटी क्या होता है कि जो आप नॉलेज गेन कर रहे हैं, जो स्किल गेन कर रहे हैं, वो आपकी पर्सनैलिटी को इम्प्रूव करे, ठीक है, इन अ पॉजिटिव वे। अगर आप अपने आप को वेरिएबल नहीं रखते, कांस्टेंट लाइन की बेस पे चलते जाते हैं कि मैंने पाँच पे ही रहना है, मैंने इससे हटना ही नहीं है, मेरा एक्स इंटरसेप्ट पाँच ही रहेगा, so it would be difficult for you to adapt to different condition, ठीक है। तो ये बेसिक कंपोनेंट्स है। इसके बाद हमने टाइप्स ऑफ लीनियर इक्वेशन कल देखी थी, जिसमें टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन थी, थ्री वेरिएबल थी और हायर डायमेंशन की थी। टू वेरिएबल में दो वेरिएबल ही होते हैं जैसे एक्स और वाई, थ्री वेरिएबल में एक्स वाई जी तीन वेरिएबल्स आ जाएंगे, ठीक है। और हमेशा हमारे पास दो इक्वेशन जब लिखी जाती हैं तब हमारे पास एक system of equations जो है वो बिल्ड होता है। ये हमने कल वाले लेक्चर के अंदर ये चीज़ें देख ली थी। And then we saw also how we represent a system of equation. हमारे पास एक स्टैंडर्ड अलजेब्रिक नोटेशन होती है, जैसे हम एक इक्वेशन लिखें और फिर हम दूसरी लिखें, ठीक है। पहली इक्वेशन ये है, दूसरी इक्वेशन ये है। हम इन दोनों इक्वेशंस को जब ऊपर नीचे रखते हैं तो हमने इक्वल टू इनका दोनों का बराबर करना होता है और यहाँ पे वेरिएबल्स लेफ्ट साइड पे ले आने हैं, यानी कि ये लेफ्ट साइड पे वेरिएबल होंगे और राइट साइड पे हमारे पास कांस्टेंट ले आएंगे, ठीक है। सो इस तरीके से जब हम दोनों इक्वेशन को इस तरीके से रखेंगे तो ये अलजेब्रिक नोटेशन होती है। अगर हम इन्हीं का मैट्रिक्स बनाएं जो हमने कल बनाया था, यानी कि वेरिएबल का मैट्रिक्स अलहदा से बना लें, कोफिशिएंट मैट्रिक्स अलहदा से, and then we can develop also the constant matrix. इन तीन मैट्रिक्स को जब हम सेपरेटली बनाते हैं, बेसिकली आप मैट्रिक्स को इस तरीके से शो करते हैं, this was just the notation. तो आप स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर इसको लिख के टू बाई टू का मैट्रिक्स आपका ये वाला बन जाएगा, फिर ये वाला, फिर ये वाला, and then you can show your system of equations in matrix form. Obviously अब जो चीज़ हम देखेंगे, हमने एक्स और वाई को किस तरीके से फाइंड आउट करना है, वो वाले मेथड हमने तलाश करने हैं। और उन मेथड्स में जो इंपॉर्टेंट मेथड है, जो कल भी मैंने आपको बताए थे कि आपने ये असाइनमेंट करके आनी है, अगर आप चैट में लिख देते हैं तो दैट वुड बी नाइस। अगर आपने असाइनमेंट की है, नहीं की तो वो चार मेथड मैं आपको बता देता हूँ जो मशहूर ज़माना चार मेथड हैं कि किस तरीके से system of equations को हम रिजॉल्व करते हैं, and then we can move forward. हाँ जी, चैट के अंदर बता सकते हैं कि कौन कौन से मेथड्स होते हैं जो आपने कल अपनी असाइनमेंट के अंदर देखे थे। मीनवाइल जब जैसे ही आप चैट के अंदर लिखते हैं, then I can actually show you कि methods of solving system of equations वो चार किस्म के होते हैं, ठीक है।